किस चीज की रेस? घोडों की रेस राइट? मुझे एक बार बताओ कभी गधों की रेस होती है तो फिर नेटवर्ट में गधे लाते क्यों हो? जो अब्यक्ति कहता है कि मेरे पास वक्त नहीं है मैं प्रड़क्ट खरी दूँगा नेटवर्ट नहीं बना सकता मेरे से प्रड़क्ट बिकेगा नहीं, मैं किसी को बताऊंगा नहीं वो दोजार पे के प्रड़क्ट लेता है आप कहते हैं एप्लिकेशन फॉर्म साइन कर दो आप डिस्ट्रिब्यूटर भी बन जाओगे जिन लोगों ने इस बिसनस में अंदर आके काम नहीं करना होता और जिनकी रिजामंदी नहीं होती जब जिबर जस्टी हम उनको इस बिसनस में लाके एप्लिकेशन फॉर्म भराते हैं तो वो गदे हैं जिनकी आप रेस दुड़ाना चाहते हैं वो लोग जो सरफ हमारे गराहक थे पर अगर रेस जीतनी है तो अपने नेटवर्क में घोड़े लाओ क्या कोई भी घोड़ा रेस आस बन सकता है जो रेस आस बनता है उसका बचपन से जब छोटा घोड़ा होता है तब उसका चुनाव किया जाता है तीन से लेकर चास साल तक उसको ट्रेनिंग दी जाती है हर रोज यह नहीं कि महीने में तीन घंटे ट्रेनिंग दे दी अब रेस आस बनेगा नहीं बनेगा अगर आपको रेस आस बनना है तो आपको हर रोज अपने आपको ट्रेन करना है क्योंकि मैं हमेशा ये कहता हूँ कि सफलता उनी को मिलती है जिनकी त्याहिए चीती है जो आप रेस आस बनना चाहते हो अपनी जिन्दगी के रेस चीतना चाहते हो चाहते हो कि राहुल मकरानी जी की तरह आपका भी चेक दस प्लाथ रुपए से उपर हो निक्चंदोरा या हमारे पारिक जी अगर इनके जैसे लीडर बनना चाहते हो तो हर रोज अपने आपको ट्रेन करो तीन से लेकर चार साल तक इस घोड़े को ट्रेन किया जाता है इसको खादर परदाथ खाने में वो चीज़ दी जाती है ताकि जो उसको शक्तिशाली बनाएंगी यानि कि जो आपके लिए भोजन है वो है एजुकेशन जो आपको मेंटली स्ट्रॉंग बनाएगा वो ग्रेस जीतने के लिए घोड़े को इतना नहीं खिलाते कि इतना मोटा घोड़ा हो जाए लोग कहें जी खाते पीते घर का घोड़ा है मोटा घोड़ा कभी जीत सकेगा नो राइट ऐसा जो आपने करना है जो आपने रेस जीतनी है तो अपने साथ घोड़े लेके आने है घोड़ों की परिभाशा यानि उनका चिन क्या होता है लीडर यह नहीं कि नेटवर्क मारकटिंग के अंदर अगर आप कहीं पाँच दोस्त खड़े हो गए उसके अंदर एक आदमी होगा जो सबसे जारा बोल रहा होगा और सबको बात कर रहा होगा लोग उसकी बात पर हस पी रहोंगे समाइल भी कर रहोंगे और ध्यान से उसक इनकाम कर रहा है उसके पास बड़े सपने हैं जिनको वो पूरा करना चाहता है इस प्रकार के लोग लाओं ऐसे नहीं देखो ऐसा है जो देता है उपर वाला कुछ रहा है अगर हमारी किस्मत में लखा है तो कोई छीन नहीं सकता ठीक पंटों के पास जो सारे दिन जाके बता जाते रहो जी बताओ कब आएगा राइट वो लोग अपनी किस्मत खुद नहीं लिखते हैं वो बाकियों को डोते हैं ऐसे लोगों से बचो घोड़े अगर आप लीडर लाओगे आपके नेटवर्क में हमेशा आग लगेगी अब एक जगा मैंने ट्रेनिंग प्रोग्राम किया तो उसके बाद जब मैंने कहा कि अपने नेटवर्क में घोड़े लाओ उसके कुछ दिन के बाद एक आदमी राया सर आपने कहा था नेटवर्क में घोड़े लाओ मैं तो घोड़े लाया पर जब मैं जाता हूँ उनके साथ काम करता हूँ तो काम करते हैं जब मैं वापस आ जा तो वो पीछे से कुछ नी करते मैंने कहा आपको कहा था कि रेस के घोडे लाओ शादी वाले घोडे नहीं राइट शादी वाले घोडे की आदत पढ़ चुकी होती है जब तक उसके सामने तु तू तुडू तू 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 ना करो वो तब तक नहीं चलता वो चार कदम चलता फिर रुख जाता क्योंकि उसको फिर चाहिए होता है तू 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 यानि कि ट्राइट तू ब्रिंग इन पीपल जो सेल्फ मोटिवेटेड है जिनका गोल और जिनकी विजिन बिलकुल क्लियर होती है